Question number 24, show that the ratio of the sum of first n terms of a GP to the sum of terms from n plus one to two nth term is 1 by r की पावर n। Question में कहा है कि जो sum of first n terms है और अगला जो सम है उनका जो रेशियो है वो वन बाय आर की पावर एन है। तो सबसे पहले sum of first n terms होता है, जैसे मान लो one plus two plus three up to कोई भी एन टर्म्स तक। अब एन के बाद आगे वाली टर्म्स को हम लिख सकते हैं n plus one, n plus two, n plus three, और ये जा रही है इसके ट्वाइस तक जा रही है, टू एन तक जा रही है। तो क्वेश्चन में कहा है कि यहाँ तक का सम एस एन का रेशियो और यहाँ से लेकर यहाँ तक का सम का रेशियो, ये हो गया S n plus one to two n, okay तक का इनका रेशियो जो है वो वन बाय आर की पावर एन है। Sum of n terms by sum n plus one to two n का जो रेशियो है वो वन बाय आर की पावर एन है। हमें प्रूव करना है, तो इसको पहले लिख लेते हैं। टू प्रूव, टू प्रूव हमें करना है एस एन अपॉन में S n plus one to two n is equal to one by R की पावर एन, ये हमें प्रूव करना है। तो प्रूव करने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पर जो जीपी है वो हमें नहीं पता कि उसका जो रेशियो होगा वो सीक्वेंस का रेशियो होगा, वो लेस देन वन भी हो सकता है, ग्रेटर देन वन भी हो सकता है। तो एस एन का कौन सा फार्मूला अप्लाई करें ये अभी हमें नहीं पता, तो कोई भी फार्मूला लगा सकते हैं। तो अगर हम एस एन लिखते हैं तो हम लिख सकते हैं A one plus A two plus A three up to A N तक। इसमें फार्मूला लगाएंगे, यहाँ पर कोई भी लगा सकते हैं, मैं लेस देन लगा लेती हूँ, ओके। तो ए वन माइनस आर की power n upon one minus r, तो ये हमारे पास एस एन आ गया, इसको हम नाम देंगे इक्वेशन वन। अब हमें चाहिए डेनोमिनेटर की सम ऑफ <clears throat> ये sum of n plus one to two n का फार्मूला। तो ऐसा फार्मूला हमारे पास है ही नहीं, लेकिन इसी फार्मूला से अगर हम थोड़ा सा ट्राई करें तो नया फार्मूला बना सकते हैं, कुछ टर्म बना सकते हैं। अगर हम लिखते हैं <clears throat> अगर हम लिखते हैं कि कोई जीपी है one plus two plus four plus eight plus sixteen plus thirty two plus sixty four plus one two eight, okay, ये एक जीपी है। तो मान लो यहाँ से यहाँ तक, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक ये एन टर्म्स हैं, ओके, और ये हो गया N plus one two two N, okay, ये जो है पूरा यहाँ से यहाँ तक N plus one two two N और ये है एन टर्म्स, ओके, यानी कि यहाँ से, यानी कि इससे डबल टर्म्स है। तो इसका रेशियो, इसका रेशियो डिवाइड में इसका रेशियो डिवाइड में इसका रेशियो हमें चाहिए। तो अगर हम इनको प्लस करते हैं तो हमें मिलता है फिफ्टीन, ओके, इनको प्लस करते हैं तो हमें मिलता है टू फोर्टी, ठीक है। अब ये पंद्रह है, यहाँ से आ गया, ओके, इन सबको प्लस किया और इन सबको प्लस किया तो दो सौ चालीस, और अगर इन सभी को प्लस करते हैं तो हमें मिलता है पंद्रह प्लस दो सौ चालीस is equal to two double five. तो इसका फॉर्मूला तो हमें मिल गया, वो हमने पंद्रह निकाल लिया। अगली टर्म के लिए हम लिख सकते हैं कि इस पूरे के टोटल में से अगर हम फिफ्टीन माइनस कर दें तो हमें दो सौ चालीस मिल रहा है ना, इस पूरे टोटल यानी कि दो सौ पचपन में से पंद्रह को माइनस कर दें तो हमें क्या मिल रहा है, चालीस मिल रहा है, ओके। तो यहाँ तक का सम है एस टू एन, ये जो है यहाँ तक का सम है एस टू एन, किसका, इसका, ओके। एस टू एन में से पहली एन टर्म्स को माइनस कर दें, ओके, एस टू एन में से पहली एस जो एन टर्म्स है उसको माइनस कर दें तो हमें दो सौ चालीस मिल रहा है। यहाँ तक एन टर्म्स थी और यहाँ तक थी N plus one two two N terms. तो एस टू एन में से हमने अगर एन टर्म्स माइनस कर दी तो हमें ये वाला सम जो है मिलेगा, है ना। इसमें से, इस पूरे में से इसको माइनस कर दिया, ओके, इस पूरे में से एन टर्म्स को माइनस कर दिया तो हमें ये वाला जो है सम मिलेगा। तो, तो अब इसको हम ऐसे लिखेंगे, तो अगली टर्म्स हमें मिलेगी अगर हम एस टू एन में से एस टू एन में से एस एन को माइनस कर दें तो अब एस टू एन वाला फार्मूला तो इसको देखकर हम बना सकते हैं, ओके। अगले पेज पर चलते हैं। तो ए वन माइनस एन की जगह पर, ये देखो, ये वन माइनस एन की जगह पर हो जाएगा टू एन अपॉन में one minus R, okay. A, ओहो सॉरी, यहाँ लिखना भूल गई, यहाँ पर आएगा ए, A one minus R की जगह पर हो जाएगा टू एन, ओके, एन की जगह पर हो जाएगा टू एन अपॉन में one minus R minus A one minus R की power N upon one minus R. ये एस एन की वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दी, जो हमने एस एन निकाला था सबसे पहले, सबसे पहले ये था ना, कहाँ गया एस एन, ये रहा, ये हमने एस एन की वैल्यू निकाली थी। तो अब हमने यहाँ पर ये एस एन की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसमें से कॉमन आ रहा है, इस पूरे में से कॉमन आ रहा है A upon one minus R, अंदर बचेगा one minus R two N, okay, minus minus हो जाएगा plus, minus minus plus, plus R N, okay. तो यहाँ पर माइनस वन प्लस वन ये हो गया कैंसिल, तो हमारे पास बचेगा ए ओ ए अपॉन, अरे ये ए है sorry, A upon one minus R, R की power N minus R two N. तो देखो हमें रेशियो चाहिए था एस एन का और इसका अब एस एन भी है हमारे पास और ये वाली टर्म भी आ गई हमारे पास, तो अब इनको डिवाइड कर देंगे। इक्वेशन, एक इक्वेशन हम इसको मान लेते हैं जो हमने यहाँ पर निकाली थी इक्वेशन वन, और ये हो गई इक्वेशन टू, ठीक है। तो अब डिवाइड कर देंगे बस, डिवाइडिंग वन बाय टू, ये वन इक्वेशन है, ये टू इक्वेशन है, दोनों को हम डिवाइड कर रहे हैं। तो अब इसमें से हम कॉमन ले लेंगे, ए इसमें से कॉमन है A upon one minus R, और इसमें से भी कॉमन है one, A upon one minus R, तो ये हो गया पूरा पूरा कैंसिल, ओके। तो अब बचा हमारे पास वन माइनस आर की पावर एन अपॉन आर की पावर एन माइनस आर की power two N, okay. One minus R की पावर एन अपॉन आर की पावर एन ये और माइनस आर की पावर टू एन, ओके। अब वन माइनस आर की पावर एन, आर की पावर एन माइनस आर की पावर टू एन को हम इस तरह से लिख सकते हैं ब्रेक करके, क्योंकि बेस सेम है तो पावर्स प्लस होगी, है ना। तो इसको आर की पावर टू एन को हम इस तरह से लिख सकते हैं। अब यहाँ पर ऊपर वाला एज इट इज़ और नीचे से कॉमन आ रहा है आर एन, तो अंदर बचेगा वन माइनस आर की पावर एन, तो ये पूरा पूरा हो गया कैंसिल, हमारे पास आया वन अपॉन आर की पावर एन, और यही हमें प्रूव करना था, ओके, कि दोनों का रेशियो, इसका और इसका रेशियो हमें प्रूव करना था, इसका सॉरी इसका और इसका रेशियो हमें प्रूव करना था is equal to one upon R की पावर एन।